So hello students, welcome back to our channel. और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ BRL-001 Overview of Retailing ke Solved Assignment, जो कि 2023 से 2024 वाले जो भी हमारे स्टूडेंट्स हैं या असाइनमेंट्स के उन्हीं स्टूडेंट्स के लिए है। एंड अगर आपको इसका सॉल्व पीडीएफ बाय करना है तो आप मुझे सेम गिवन नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। अदरवाइज जब मैं आपको सॉल्यूशंस दिखाऊंगी तो आप इजीली वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट लेके आप इनको नोट डाउन कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट्स आज का वीडियो। एंड अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को बजाना ना भूलें। हम आ चुके हैं BRL-001 Overview of Retailing 2023 से 24 वाले जो भी हमारे स्टूडेंट्स हैं उनके लिए असाइनमेंट्स हैं ये। आप इजीली इनको नोट डाउन कर सकते हैं। मैं बहुत ही स्लो स्लो इसको स्क्रॉल डाउन करूँगी, ठीक है। यहाँ पे आप इसका क्वेश्चन पेपर आप देख सकते हैं, जो कि आप इजीली IGNOU की वेबसाइट से आप डाउनलोड कर सकते हो इसको, ठीक है। टोटल आपके 100 मार्क्स के असाइनमेंट्स हैं। सभी क्वेश्चंस को आपको अटैम्प्ट करना है। टू क्वेश्चन, टू सेक्शंस में आपके जो असाइनमेंट्स हैं वो डिवाइडेड है, section A and section B, ठीक है। सभी क्वेश्चंस को आपको अटेम्प्ट करना है, कोई भी क्वेश्चन आपको नहीं छोड़ना है। देखिए यहाँ पे हमारा स्टूडेंट्स फर्स्ट क्वेश्चन है, what is business ethics, describe the broad areas of business ethics, ठीक है। तो आपको इस तरीके से आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने इंट्रोडक्शन फर्स्टली यहाँ पे दिया है। आपको सेम इसी तरीके से अपने जो असाइनमेंट्स हैं वो बनाने होते हैं। कई बार स्टूडेंट्स क्या करते हैं, वो नॉर्मली जो मतलब like just like a paragraph वो लिख देते हैं, बस आपको इस तरीके से नहीं करना है। आप जब भी अपने असाइनमेंट्स या फिर आप एग्जाम की भी मैं आपको बताऊंगी, जब भी आप लिखें तो आपको हमेशा अपने असाइनमेंट्स एंड मार्क्स को आ, मतलब असाइनमेंट्स और एग्जाम्स को आपको हमेशा कंटेंट वाइज लिखना होता है, ठीक है। तो इस चीज़ पर आपको थोड़ा सा फोकस करना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने जो आंसर प्रोवाइड करा है वो मैंने एकदम कंटेंट वाइज दिया। आप जैसे कि यहाँ पे आ गया टाइप्स ऑफ बिजनेस एथिक्स, तो इस तरीके से आपको जो अपने असाइनमेंट्स हैं स्टूडेंट्स वो बनाने होते हैं, ठीक है। तो आप इस तरीके से आप इनको बना सकते हैं। बाकी अदरवाइज़ कोई भी अगर इशू होता है असाइनमेंट से रिगार्डिंग, आप मुझे कमेंट सेक्शन में या फिर आप डायरेक्ट मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगर आपको स्टूडेंट्स इनके handwritten assignments के ऑर्डर्स देने हैं तो भी आप मुझे सेम गिवन नंबर पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।
सो, यहीं पे स्टूडेंट्स हमारे BRL-001 Overview of Retailing के Solved Assignments कंप्लीट होते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को do like, share and comment करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी और वीडियोस को देखने के लिए और बेल आइकन को बजाना ना भूलें। तो स्टूडेंट्स, मैं प्रेरणा सिंह मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।